Hello everyone, welcome to Only IES. इसी basis पर आप समझ सकते हैं कि इस course के सभी lectures कुछ ऐसे ही चलने वाले हैं. ये पहला demo lecture है, इसके लमा और भी बहुत सारे demo lectures चलेंगे आगे, और भी हम upload कर देंगे, और time to time, even जब course चलता भी रहेगा, तो भी हम अपनी accountability ensure करने के लिए ऐसे demo lectures हम YouTube पर publish करते रहेंगे, जिसके business पर at least आपको ये भरोसा रहे, कि यहाँ पर कोई भी quality का degradation नहीं होगा, कभ भी हम tight से ही start करेंगे, आपको पता है कि geography के कुछ major sections होते हैं, अगर बात करें, ये कुछ geography के major section हैं, जिनको हम cover करने ही होशिश करेंगे इस series के अंदर, fundamental geography, geomorphology, oceanography, climatology, Indian geography, world geography, human geography और कुछ इनके अलावा miscellaneous में, जो भी current affairs related, या फिसके अलावा जो भी हाल फिलाल में news में रहे हुए चीजें रहेंगी, उनको हम cover करेंगे, इनके अलावा और भी जो भी map work होता है, या फिर जो भी और भी हमें extra चीजें मिलेंगी, उन सभी को हम miscellaneous के अंदर cover करने कुशिश करेंगे, अब यहाँ पर जो आज tides हम पढ़ रहे हैं, ये tides oceanography का एक छोटा सा section है, oceanography में हम जब यहाँ पर tides को start करेंगे, ये section tides को हम आज पढ़ने कोशिश करना है, लेकिन ऐसा नहीं है, जब भी हम शुरुआत करेंगे, तो हम अपने fundamental geography से बिल्कुल basics, जैसे जो भी latitude, longitude, हमारे earth का origin कैसे हुआ, solar system कैसे develop हुआ, इनके पीशे कौन-कौन से theories थी, इन सभी चीजों से हम geography को start करेंगे, फिलाल आज का demo lecture जब मैं start करूँ, उससे पहले मैं आपके कुछ common doubts को resolve करना चाहता हूँ, जितने भी mails हमारे पास आई हैं, उन सबसे जो भी common doubts रहे हैं, उनको मैं सबसे पहले address कर दूँ, जिसके basis पर आपको ये doubts फिर future में ना हो, सबसे पहला the most important doubt था, schedule का, बहुत सारी students हमसे schedule की मांग कर रहे थे, वो schedule कुछ इस प्रकार से होगा, कि वो अपने preparation को align कर पाए, और मुझे लगता है कि schedule सबके पास होना भी चाहिए, क्योंकि इनी schedule के business पर वो अपने पूरे preparation को manage कर सकेंगे, वो देख सकेंगे कि क्या उनके द्वारा बनाये गया उनका खुद का इस साल का program, हमारे दिये हुए इस schedule से match कर पाता है या नहीं, या फिर अगर उनको ऐसा लगता है कि ये schedule जो हमने दिया है, वो उनके बनाये हुए plan से थोड़ा बहतर है, तो हो सकता है कि वो इस schedule को भी follow कर ले, तो इसलिए सबसे पहले schedule की मैं ब section मिलता है, और एक चीज और, यहाँ पर कुछ और भी doubts में resolve करता हूँ, ये वाला जो portion है, ये comprehensive prelims, syllabus CSP 2020, ये course आपको join करना है, जब भी आप इस पे click करोगे, तो आपके पास ये page खुलेगा, और इस page में आप इसमें enrollment अपना कर सकते हो, इस course को खरीबते हैं, ठीक है, और जैसे देखिए आप, overview, syllabus, discussion, notes, ये सारी चीजें लिखी हैं, तो overview के अंदर हमने सारे subjects mention कर रहे हैं, आप यहाँ पर आराम से इनको देख सकते हैं, कौन-कौन से subjects यहाँ पर cover किये जा रहे हैं, इनके लावा इसी overview के अंदर ही हम detailed syllabus को upload करने की बात कर रहे हैं, इसके बाद ह हम वापस आते हैं, और schedule के बाद हम देखें, जो भी दूसरा सबसे बड़ा doubt था, schedule को थोड़ा समय और आप तक अभी roughly थोड़ा समय आपको बताने कुशिश करता हूँ, सबसे पहले जब भी आप इस course को join करेंगे, और 28 September से जब यह course start होगा, 28 September में दो subjects जैसा कि हमने promise किया demo lectures होंगे, वो अभी हाल फिलाल में उसको भी upload कर देंगे हम, इनके अलावा जब geography और quality आप roughly मान सकते हैं कि देड़ से दो महीने हम इसी को पढ़ाएंगे, इसके अलावा ये इसमें थोड़े बहुत variations भी हो सकते हैं, लेकिन जब हम पूरा schedule upload कर देंगे, तो आप वहां से इसको पूरा track कर सकते हैं, इसके अलावा फिर हम दो और subject उठाएंगे, एक तो science and tech और दूसरा modern India, और इसके अलावा जो भी 7 subjects में से बागी के 3 subjects बचते हैं, उनको भी हम देरे-देरे cover करने की कोशिश करेंगे, इसके बाद थोड़ा सा मैं और आपके कुछ doubts को resolve करने कोश आता है कि वो material थोड़े से English में ही provide करता है, लेकिन lecture सारे bilingual मिलेता है, तो जो भी ऐसे Hindi medium के students इस language में comfortable हैं, और वो जैसे हमेशा की तरह, जैसे prelim booster और editorial discussion को हमेशा से support करते आए हैं, उसी basis पर ये course भी बिल्कुल similar वोसी grounds पर चलेगा, तो जो भी comfortable होंगे, जैसे आज का lecture भी आप देखिए demo के तौर पे, और अंदाजा लगाए कि आपको सब कुछ समझ में आ रहा है क्या, यहाँ पर material का थोड़ा सा doubt होता है, तो material यहाँ पर English में ही हम provide कर पाएंगे, तीसरा जो एक बड़ा doubt था, वो ये था कि ये batch जो है वो pre-come mains है, तो pre-come mains में क्या ये mains के subject भी cover कर रहा है क्या, और इसके अलवाज जो हमारे site पर एक mains booster program है, तो फिर वो क्या होगा, यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, देखिए, यहाँ पर हमने दो courses launch किये हैं, जैसे कि आप देख रहे होंगे कि एक comprehensive prelims syllabus है, और दूसरा यहाँ पर UPSC mains booster program है, इन दोनों courses में काफी differences ह यहाँ पर basically हम prelims पर focus कर रहे हैं, लेकिन prelims के वो सभी subjects, जहाँ पर हमें mains के point of view से भी पढ़ने के जरुवत होगी, उन सभी चीजों को हम दोनों perspective से cover करेंगे, लेकिन ऐसे बहुत सारे topics होते हैं, जैसे कि internal security, world history, international relations, ethics, यह सब कुछ ऐसे subjects, बड़े-बडे subjects होते हैं, जो क हम UPSC mains booster program में cover करते हैं, ठीक है, तो जिनको पूरा complete package चाहिए, तो उनके लिए एक अलग से section और बना दिया गया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यह वाला जो पूरा course है, यह foundation course है, civil services 2020 के लिए, इन दोनों courses को merge करके, इसमें आपको दोनों course, थोड़े कम rate में, यहाँ जो भी हमने discount आपके लिए दिया है, उसको आप calculate कर सकते हैं अपने हिसाब से, तो यहाँ पर आपको वो मिल जाएगा, ठीक है, तो यह कुछ doubts थे, इनके लावा कुछ और doubts कि अगर मैं बात करूँ, चौते नंबर पर हम doubt ले सकते हैं कि इसकी validity कितनी है, last lecture में मैंने आपको यह बताय था कि इसकी validity केवल आपकी prelim exam तक है, लेकिन बहुत सारे request हमारे पास आये थे, उन request को हम consider करते हुए, हम इसकी validity को बढ़ा के 30th October कर दे रहे, मतलब आपके mains exam तक यह course आपके साथ रहेगा, इसके लावा एक और doubt था कि यह answer writing practice भी कराएगा क्या, देखी, हम इसकी promise तो नहीं करते हैं कि हम आपके द्वारा लिखे गए answers को evaluate करेंगे इस course के अंदर, लेकिन ये बात जरूर होगी कि जो भी mains के questions आज तक इस पूरे topics, जो भी topics हम cover कर रहे होंगे, इसके अगर आए हुए होंगे, तो obviously हम उनको एक बार as a model answer या फिर उनको हम discuss जरूर से करेंग वो ये है कि हमारा course पूरा का पूरा encrypted होता है, encrypted होने का मतलब ये है कि ये downloadable format में नहीं होगा, ठीक है, तो आप यहां से videos को download नहीं कर पाएंगे, इसके लावा एक और query आती है, बहुत लोग बोलते है कि ये हमारे phone में नहीं चल रहा है, actual में उनका phone iPhone होता है, तो iPhone support नहीं क और भी कुछ इसमें queries थी कि कौन इसमें और भी कौन teachers पढ़ा रहे हैं, तो ऐसे तो अभी आपको दो teachers पता ही है, इनके लावा कुछ और दो या तीन teachers हो सकता है कि इन future हम उनको और add करें, उनसे related भी हम पहले demo lectures upload कर देंगे, फिर आपके द्वारा जो भी decision लिया जाएगा, उसी के basis पर हम उनको enroll करेंगे, और हम हमेशा ensure करेंगे कि आप तक सबसे best content और सबसे best तरीके से हम आप तक provide कर पाएं, तो ये तो आपके सभी doubts को हमने resolve करने के कोशिश की, इसके बाद अब हम बढ़ते हैं, आज ये topic के तरफ जो की है tides, तो हमने oceanographic का एक छोटा सा portion start किया है, जिसको हम tides के form में पढ़ना चाहते हैं, आप अन्दाजा लगा सकते हो कि tides, अगर basically मैं एक layman language में बात करूँ, तो हो सकता है कि ये जो tides है, ये सुनने में बहुत आसान होता हो, लेकिन जब भी आप geography के books में इन tides को पढ़ना स्टार्ट करते हो, तो काफी confusion होती है बच्चों को, ये देखने में बहुत ही simple topic है, लेकिन फिर पढ़ने के बाद पता चलता है कि ये बहुत ज़्यादा complex है, तो उसी complexity को मैं आसान बनने के कोशिश कर रहा हूँ आज, आप भी देखना कि आप तक ये बात पहुच पाती है या नहीं, start करते हैं tides को, tides actual में क् कि अगर ये पुरा हमारा globe है, ये earth है, और इस earth पे आप देख रहे हो कि हमें पता है कि लगबग लगबग 74% ये पुरा water से घिरा हुआ है, तो क्या होता है कि जब भी moon हमारे इस earth के चारों तो रिवाल्व करता है, तो ये एक force exert करता है, मतलब कि आपने physics में भी पढ़ा हो earth की gravitational force का नाम दे सकते हैं, या फिर moon के gravitational force का नाम दे सकते हैं, अब यहाँ पर क्या होगा कि moon अपनी gravity के अनुसार, अब पूरे earth को तो खीश नहीं पाएगा क्योंकि size में काफी छोटा है, तो at least जो भी movable objects हो सकते हैं यहाँ से, जैसे कि water सबसे movable object है, जितना भी चाहे वो water अपने gravity के वज़े से अपने तरफ खीच सकता है, तो यह जो moon के gravitational force से कारण, एक bulging nature यहाँ पर हमको दिख रहा है, इसमें क्या होता है, कि हम दिन में 1, 2, 3, 4 ऐसे बहुत बार हम इन tides को देख सकते हैं, ठीक है, अलग-अलग places में, अलग-अलग तरीके से यह tides ओकर होते हैं, आगे अभी इस lecture में हम इसको भी explain कर देंगे, तो basically हम types को कैसे define करेंगे, एक परकार का ऐसा periodic rise और fall होता है, sea level में, जो कि एक बार या दो बार हम दिन में देख सकते हैं, और इसमें basically किसके ओली होता है, यह moon का तो हमने gravitational force consider किया ही है, लेकिन साथ-साथ आप यह भी हो अर्थ से, यहाँ पर जो sun है, वो काफी दूर है, moon तो हमारे बहुत पास है, हमारे बगल में ही दिखता है हमें, अगर sun से comparison करें हम तो, लेकिन sun हमारे बहुत दूर है, तो इसके इस distance से कारण होगा क्या, कि इसने जो भी gravitational force exert किया है, वो थोड़ा कम हो जाएगा, आपको इस formula को लिखने का केवल इतना मतलब है, कि आप यह समझो कि यहाँ पर mass का directly proportional है, मतलब कि जितना बड़ा mass होगा, उतना दा gravity होगी, इसके अलावा gravitational force होगा, और जो दूसरा यहाँ पर जितना ज्यादा radius, मतलब जितना ज्यादा distance होगा उन दो masses के बीच में, उतना ही कम, उ काफी जादा distance आप बोल सकते हैं, near about double amount में होता है, इसके अलावा केवल हम यह नहीं बोल सकते हैं, कि अगर कुछ भी पानी का level अगर उपर नीचे हो रहा है, तो भी हम इसको tide ही बोलेंगे, हर बार ऐसा possible नहीं होगा, क्योंकि यह बहुत बार surge के कारड या फिर water के अलग- area है, वो काफी उपर तक raise होता है, तो इसमें भी तो water का uplifting हो रहा है, लेकिन यह tides नहीं खलाएगा, यह क्योंकि इसके पीछे जो reason है, वो किसी के gravitational pull के कारण नहीं है, बलकि यह winds और atmospheric pressure के changes के कारण हो रहा है, इसलिए हम इनको tides के अंदर consider नहीं करेंगे, जो भी study होती है इन tides की, जैसा कि मैंने आपको बताए, काफी complex है, काफी complex इस basis पर भी है, क्योंकि यह अलग-अलग जगहाँ पर अलग-अलग तरीके से behave करते हैं, इनकी frequency अलग होती है, इनकी magnitude अलग होते है, इनके height भी अलग-अलग होते हैं, इसी basis पर, अगर हम कुछ forces को define करना चाहे है कि ऐसे कौन-कौन से basic forces हैं, जो कि इन tides के लिए causes का काम कर सकते हैं, मतलब इनके पीछे का कारण बन सकते हैं, सबसे पहला आपको यह तो पता चल गया, कि moons का एक gravitational pull होगा, वो अर्थ से दूसरे तरफ लगेगा, मतलब अगर यह अर्थ है, तो इसके opposite direction में लगेगा, अगर यह थोड़ा सा कीसता होगा, और इससे दुगना जो है, वो moon कीसता होगा, तब भी bulging यहाँ पर आया की नहीं आया, इसके अलावा, एक और आपको बात यहाँ पर हमेशा याद रखनी होगी, कि इन सभी forces को हम किसे ने किसी form में balance भी करना चाहते हैं, जैसे कि हम देखते है कि पीछे के side पर भी bulging होती है हमेशा, अब यहाँ पर एक सबसे बड़ा question जो हमारे सामने आता है, वो यही आता है, कि actual situation में देखा जाए, तो इधर sun है, और इधर moon है, अगर इन दोनों ने अपने gravitational pull के कारड़, अर्थ के ocean surface को थोड़ा सा उपर तक raise किया है, तो ऐसा क्य को थोड़ा सा और deep में पढ़ना पड़ेगा, यहाँ पर दो forces actual में act कर रहे हैं, सबसे पहले form में जब हम केवल सब चीचों को छोड़ के, केवल moon और sun को consider करें, तो यहाँ पर एक बात हमें देख रहे हैं, कि जो सबसे greater force responsible है, वो है gravitational force, लेकिन दूसरा force, अर्थ के rotation के अगर आपको महसूस होता होगा, यह force हमेशा आपके उपर लगेगा, अगर आप कोई भी rotation वाले काम कर रहे हो, तो जब भी rotation वाले काम होंगे, तो यह हमेशा आपको बाहर की और फेकेगा, इसी चीज़ को आप अगर समझो, और earth की उपर लगाओ, तो आपको पता है ना, क जो water molecules होते हैं, उनको जरूर से थोड़ा सा uplift कर सकता है, इसके वज़े से हमें यहाँ पर centrifugal force देखने को मिलता है, यह centrifugal force अगर आप से कोई पूछता है, कि अखिरकार इनका क्या कारण है, यह centrifugal force क्यों लगते हैं, तो आप simply बताओ, कि यह earth की rotation से लग रहे हैं, लेकिन और sun के just opposite side में क्यों visible है, वो तो फिर centrifugal force यहाँ पर भी लग रहा है, यहाँ पर भी लग रहा है, यहाँ पर भी लग रहा है, तो सब जगां bulging होनी चाहिए थी ना, यह केवल पीछे की तरफ क्यों bulging हो रही है, तो इसको explain करने के लिए आप इस diagram के और थोड़ा सा देखे तो वो moon और sun के direction में होगा, यह इस direction में होगा, और जब भी centrifugal force लगेगा, तो हमने अभी तक यह पढ़ाए कि वो हमेशा opposite direction में लगेगा, इतनी बात आपको clear है, अब यहाँ पर एक बात यह तै करना है कि आखिरकार यह पीछे की तरफ क्यों लग रहा है, बाकी तरफ क्यो नहीं दिख रहा है, या फिर हमें ऐसा प्रतीत क्यों नहीं हो रहा है, आप यह समझो कि जब भी moon और sun इस phase में हैं, तो आप समझो कि सबसे ज़्यादा gravitational pull इनका कहा लगेगा, इसी phase में तो लगेगा, क्योंकि जो भी इनसे directly contacted surface दिख रहा होगा, वही पर यह gravitational pull लगा सकते ह कि gravitational pull ऐसा तो होगा नहीं, कि अर्थ के पार करके यहां के पानी को भी अंदर खीच लेगा, इतना तो powerful होता नहीं है, इसी लिए क्या problem होगी, कि यहां तक पहुशते पहुशते, इनके जो भी gravitational forces हैं, वो काफी कम हो जाते हैं, इवन यहां पर भी थोड़े थोड़े कर जाता है, अभी तक मानी, अगर centrifugal force यहां पर थोड़ा सा भी उठना चाहता होगा, तो इनके gravitational pull से यह इधर तरफ खिच जाता होगा, नीचे एक side में अगर करता होगा, तो भी इधर के side खिच जाता होगा, और यहां पर तो यह centrifugal force थोड़ा सा इनको भी add ही करता होगा, लेकिन फिर भी अब आप समझो कि जो centrifugal force यहां वाला यह तो independent हो गया ना, यहां पर तो किसी का pressure ही नहीं लग रहा है, ना moon के gravitation का और ना ही sun के gravitation का, तो यहां पर यह आजात पंक्शी बन जाएगा, और आजात पंक्शी बनने के साथ-साथ यह water का एक बड़ा तपका जो यह यलो कलर के आपको arrows दिख रहे हैं यहां पर, यह यलो कलर के arrows centrifugal force को denote कर रहे हैं, यह जो hard line में blue bullet जैसे आपको दिख रहे हैं, यहां पर tide producing force दिख रहा है, मतलब resultant force दिख रहा है, और gravitational force जो है यह blue कलर के arrow में moon और sun के द्वारे दिखा रहा है, अब आप देखो इनके directions थोड़े थोड़े different होते हैं, इसी लिए अगर moon इस direction में force अप्लाई कर रहा है, और earth का यह centrifugal force है यह इस direction में लग रहा है, तो क्या होगा, कि यह balance होके कुछ इस form में आएगा, इसके अलावा, आप यहां पर भी अगर इस photo को देखो, और यहां पर देखो, तो at least यहां पर क्या हो रहा है, कि यहां पर resultant force जो है, वो हमेशा इस centrifugal force को बढ़ा के ले जा रहा है, मतलब यहां पर resultant force जो है, वो bulging form में आएगा, और यहां पर देखो, इस side भी दो forces हैं, और इधर एक single force है, इसलिए यह वाला dominant हो जाएगा, लेकिन यहां यहां पर आप देख रहे कि यह जो अर्थ का rotation है, यह अपने inertia के कारण यहां पर gravitational force इन लोग का apply ज्यादा हो नहीं पा रहा है, इसलिए centrifugal force यहां पर थोड़ा dominant कर गया है, इसके wishes पर यह resulting force देखने को मिलता है, मतलब जो भी tide है, वहां पर अभी तक हमने यही सिखा, जो भी tides होगा, वो हमेशा ती अर्थ का gravitational pull, दूसरा moons का gravitational pull, तीसरा sun का gravitational pull और चौता centrifugal force जो कि अर्थ के rotation से आ रहा है, तो यहां पर जो आपने देखा, कुछ तो centrifugal force भी होता है और कुछ centrifugal force भी होता है, तो इन दोनों को भी earth balance करता है, यहां फर अर्थ का भी कुछ अपना gravitational force भी तो होगा ना, जो कि वह पर act करेगा, तो इसी लिए इस सभी forces के business पर हम tides के resulting force को counter कर सकते हैं, मतलब यहाँ पर हमको मोटा-मोटा 4 forces को include करना है, सबसे पहला sun का gravitational force, दूसरा moon का gravitational force, तीसरा earth का gravitational force, और चौथा earth जोगी centrifugal force apply कर रहा है वो, बस इनी चार forces के resulting nature से हम tide को देख सकते हैं, अब यहाँ पर tides के बारे में थोड़ी सी और knowledge लेते हैं, देखे, tide जो होता है, basically इन सभी forces के differences से कारण पैदा होता है, मतलब जो भी हमारा resulting force होगा, वही tides के form में हमको मिलता हुआ दिखेगा, इसके लावा आपको यह बात पता होना चाहिए, कि जो भी earth के surface पे, हम लोग moon का सबसे nearest portion देखते हैं, वहाँ पर सबसे यदा attractive force लगेगा, सबसे यदा gravitational force लगेगा, और जो सबसे opposite side होगा, वो सबसे देर में इसको experience करेगा, इसके लाव अगर हम कुछ बात करें, कि कौन-कौन से factors हैं, जो कि tides के nature और magnitude को control करते हैं, तो यह बहुत ही important है, और UPSC, इनसे कई बार question पूछ भी सुकी है, और आगे भी पूछ सकती है, इसलिए इस बारे में थोड़ा साब और specifically knowledge gain करने की सोचो, कुछ controlling और, sorry, कुछ factors जो कि tides के nature और magnitude को control करते हैं, उनमें सबसे पहला है, movement of moon in relation to earth, मतलब earth जिस position पर है, और moon जिस position पर है, जरूरी नहीं है, कि moon हर बार इसी position में हो, earth भी rotate कर रहा है, और moon भी revolve कर रहा है, तो बहुत बार होगा कि यह moon यहाँ पर पहुच जाएगा, तो bulging हमें इस direction में देखने को मिलेगी, मतलब क्या है, कि अलग अलग जगहों पर हम इन सभी forces को इस basis पर define कर सकते है, कि आखिरकार moon और earth इन दोनों के बीच में relative, या फिर relation कैसा है, इनका relative movement कैसा है, पहला controlling factor यह होता है, दूसरा हम देखें, change in the position of sun and moon, मतलब कि sun और moon के भी relative position से, क्यों, ऐसा हम क्यों बोल रहे हैं, आप इस diagram को थोड़ा सा समझे, माल लिजए यहाँ पर हमारा प्यारा earth है, और moon का direction यहाँ पर है, और sun जो है, वो कहीं इधर side में बड़ा सा है, अब आप यहाँ पर समझो कि अगर sun अपने gravitational force से, इसको थोड़ा सा increase कर पा रहा होगा, यहाँ पर bulging nature create कर पा रहा होगा, और moon भी इसको अपने द्वारा थोड़ा से यहाँ पर भी bulging create कर पा रहा होगा, तो आखिरकार यह वाला force थोड़ा सा तो यहाँ पर भी लगेगा, और यह sun का भी force थोड़ा सा तो यहाँ पर भी लगेगा, तो इसके वज़े से होगा यूँ कि इनको हम counterbalance करते भी देख सकते हैं, मतलब कि इसके gravitational force को इस position में sun थोड़ा सा counter कर देगा, और sun के gravitational pull का जो effect यहाँ पर देखने को मिल रहा था, उसका moon, वो moon के gravitational force से counterbalance हो जाएगा, मतलब overall situation में देखा जाए, तो केवल earth और moon के relative position से नहीं, बलकि earth, moon और sun इन तीनों के relative position से हम tights को समझ सकते हैं, इसके अलावा there are certain irregularities also, तो इसके basis पर हम ocean के कुछ configurations के भी बात कर सकते हैं, कि ocean में कितना water है, कितना shallow है, कहाँ पर wide continental shelf है, इन सब basis पर भी water का cross sectional area basically कितना होता है, उसके basis पर भी हम tight को consider कर सकते हैं, अब यहाँ पर एक बात हमें और पता होना चाहिए, कि जो भी horizontal tight generating force होता है, वो ज़्यादा effective होता है, बजाए vertical force in generating the tidal bulges, यह थोड़ा सा complex situation है, इसको समझने के लिए आपको physics के बहुत बड़े-बड़े formulae समझने पड़ेंगे, इसलिए मैं उतने deep में आपको समझाना भी नहीं चाहता हूँ, फिलहाल आपको केवल यहाँ पर इतना समझना है, कि जो भी horizontal tight generating force है, वो हमेशा ज़्यादा अच्छे तरीके से act करता है, तो कभी भी UPSC अगर इन relation में वैसे तो इतने detail में पूछती नहीं है, लेकिन अगर कभी ऐसा कुछ भी पूछती है, तो आपको हमेशा यह बात ध्याद आ जाना चाहिए, कि जो भी horizontal tight generating force होगा, वो थोड़ा ज़्यादा लगेगा हमेशा, इसके अलावा, यह जो tidal bulges होते हैं, यह continental shells पे थोड़े ज़्यादा height पर दिखेंगे, ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो cross sectional area होता है, पर देखना चाहते हैं, यह वाला area जो बिनला है, यह cross sectional area आपको पता है कि continental shell पे काफी कम होता है, तो यह जितना भी कम water होगा, उसके पास उतनी थाकत होगी, कि उस water को उतने उपर तक उठा के ले जाए, इसलिए हम usually ऐसा बोलते हैं, कि continental shells जो होते हैं, जो कि wide continental shells होते हैं, जहां पर ऐसा surface area की हम बात कर रहें, cross sectional area की बात कर रहें, वो काफी कम होते हैं, इसके business पर यहां पर height काफी जादा होती है, और दूसरी बाद आपको यह याद रखना है, कि जो भी mid oceanic islands होते हैं, mid oceanic islands क्या होते हैं, और continental shells क्या होते हैं, उसके लिए थोड़ा सा यह diagram देखिए, यहां पर आप देख रहे होगे कि कुछ यह वाला जो reason है, आक्च्वल में जब भी हम ocean के किनारे पर जाते हैं, तो हम मुश्किल से इससे एक किलोमेटर का area, जो कि यहीं पर खतम हो जाएगा, ऐसा कुछ है, तो हम केवल यहीं तक पहुच पाते हैं, इसके अलावा यह जो एक बड़ा सा reason देख रहोंगे, यहां से यहां तक, जहां पर यह shallow region है, shallow region मतलब यहां पर depth जो है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, continental shelf, जब भी हम oceanography के starting वाली class लेंगे, तो हम इन सभी चीजों को बहुत ही details से explain करते हुए चलेंगे, फिलाल अभी आज के लिए आप continental shelf केवल इस language में समझने के कोशिश करिए, इसके बाद depth अचानक से बहुत तीजी से बढ़ जाती है, ठीक है, उस सभी details को हम आगे अभी पढ़ लेंगे, लेकिन फिलाल आज के लिए केवल continental shelf पर हम फोकस करते हैं, इसके लाब यहां पर एक और बात आपको याद करना है, कि यह जो mid oceanic islands होते हैं, यहां पर भी tidal bulges का जो nature है, वो थोड़ा कम हो जाता है, ऐसा क्यों होता है, आप खुद ही समझो, कि जिस हिसाब से हमने देखा कि यहां पर cross sectional area काफी कम होता है, लेकिन जो यह mid oceanic islands होते हैं, वो तो कहीं यहां पर होंगे, और यहां पर आप cross sectional area तो काफी जादा देख रहे होगे, तो इतना power मिल नहीं पाता कि इस बड़े amount को वो raise कर पाए, इसलिए यहां पर हमेशा देखते हैं हम कि उतना उचा उचा tide कभी भी नहीं आता है, मतलब कि इनका gravitational pull उतना strongly यहां पर नहीं लग पाता है, यहां पर आपको एक और बात फ़रसा ध्यान देना है, कि यहां पर जो भी ऐसे base और asuries होती हैं, जो कि हमें हमेशा cost line के पास में ऐसी दिखेंगी, इन जगहों पर tides की intensity काफी जादा हो जाती है, या फिर हम यूँ कहें, कि जो भी tidal magnitudes होते हैं, वो भी काफी अतक बढ़ जाते हैं, हमेशा ऐसा होगा जब भी हमें funnel shape base मिलेंगे, या फिर जो भी यहां पर gulfs हैं, बेज हैं, इन सब में अगर हम कुछ funneling effect की तरीके से कुछ भी देख सकते होगे, इसा तब भी हो सकता है, जब भी दो islands के बीच में ऐसे channels को हम cross करें, तो यहां पर क्या होगा, कि जब भी tide इन दो islands के बीच से, या फिर ऐसे base और ashuries के पास से जब गुजरता है, तो इनको हमनों tidal current का नाम देते हैं, और यहीं पर अभी हम आगे इसी lecture में, टाइडल बोर के बारे में भी पढ़ेंगे, वहाँ पर आपको और डीटेल से बता चल पाएगा, कि यह टाइडल current अक्च्वल में क्या होते हैं, इन सभी चीज़ों को थोड़ा सा और डीटेल में समझने के लिए, हम इस map के तरफ चलते हैं, इस map में, अगर हम थोड़ा सा इंडिया पर फोकस करें, और इसको zoom in करके देखें थोड़ा, यहाँ पर हम देख रहे हैं, दो ऐसे funneling effect कहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, आप लोगों ने भी बिल्कुल सही इसका अंदाजा लगाया है, यह गुजरात के इन regions में, Gulf of Kach और Gulf of Khambat region में, यहाँ पर उस funneling effect को आप बहुत ही अच्छे तरीके से देख सकते हैं, इसके अलावा, और भी इंडिया में कुछ ऐसे जगहें हैं, जहाँ पर ऐसा ही funneling effect दिखता है, आपने guess कर लिया होगा इसको, यहाँ पर जो सुन्दर बन वाला area है, जहाँ पर गंगा और ब्रह्मपुत्रा अपने deltas बनाते हैं, इन deltas के विस्स पर भी आप इन सभी चीजों को अच्छे तरीके से देख सकते होगे, इसके अलावा जो हम बात कर रहते हैं, funneling effect की, तो funneling effect दो बड़े islands चैनल के बीच में, जैसे कि आप यह वाले region को देख सकते हो, यहाँ पर यह दो islands के बीच में यह जो एक funneling effect देखने को मिल रहा है, एक तो यहाँ पर, या फिर और भी कहीं पर, जैसे आप इन दो regions के बीच में देख सकते होगे, तो ऐसे कहीं पर भी आप इन funneling effect को बहुत भी बड़िया तरीके से समझ सकते हो, जितना भी हमने discuss किया, उसके उपर एक question based है, इसको solve करने कोशिश करते हैं, which place in India has the potential for generation of tidal energy, सबसे पहला option आपके पास, Gulf of Cambay, Gulf of Kutch, Gulf of Manar में 1 and 2, 2 and 3, 1 and 3, 1 and 3, 1 and 2, 3, आपको बताना है कौन सा, इसमें सही answer है, और आपने बिल्कुल सही guess किया है, क्योंकि Gulf of Manar में तो ऐसा कोई भी funneling effect देखने को नहीं मिलता है, इसलिए tidal energy generate करने का कोई भी potential Gulf of Manar में तो नहीं होगा, answer हमारा हो जाएगा 1 and 2, इसका सही answer, तो यहाँ पर कुछ explanation है, आप चाहें तो उनको pause करके अच्छे तरीके से पढ़ भी सकते हैं, इसके लाबा हम कुछ और factors की बात करते हैं, जिनके उपर ये tides के nature और magnitude dependent होते हैं, सबसे पहला हमने जैसे तरीके से बात किया, funneling effect का, तो पूरे world में सबसे ज़्यादा ये एक Bay of Fundy है, Bay of Fundy आपको USA और Canada के border पर देखने को मिलेगा, यहाँ पर इसका shape कुछ इस हिसाब से design किया गया है, या फिर already designed है, नेचर के द्वारा, तो यहाँ पर हमें शब से ज़्यादा tide का energy देखने को मिलता है, यह जो height होता है, tidal bulge का वो कभी कभी 15 से 16 meter उचा भी चला जाता है, तो इसलिए आप इसको और बड़ी तरीके से अगर समझना चाते हो, तो आप इस photo को देख सकते हो, यहाँ पर आप कुछ लोग को देख रहोगे, दोनों ही bay of fundi के same areas के photos है, एक यहाँ पर जब low tide है, low tide में आप देख रहोगे कि यहाँ पर पानी का level कितना है, और लोग आराम से यहाँ पर बिल्कुल नीचे नीचे तक हैं, और यहाँ पर high tide के reason में देखो कि आप यहाँ पर कितने लोग खड़े हो सकते हैं क्या बिल्कुल नीचे तो इस बेसिस पर यह जो bay of fundi है, यह मिशा आप याद रखना नोवा इसकोटिया के pass में है, आप इस में थोड़ा सा देख सकते हो, तो यह नोवा इसकोटिया है और यहाँ पर pass में bay of fundi है, और यहाँ पर पूरे वर्ड का सबसे ऊचा टाइट देखने को मिलता है, इसके लब हम कुछ tides के types की बात करते हैं, तो इसमें हम frequency के basis पर कुछ types देख सकते हैं, हम यह भी देख सकते हैं कि sun, moon और earth के relative क्या के position हैं उसके basis पर भी देख सकते हैं, या फिर moon के perigee और apogee के basis पर भी हम tides के magnitude को define कर सकते हैं, और earth के भी perigee apogee के basis पर हम magnitude को define कर सकते हैं, इन सभी basis पर हम इनको define करनी कोशिश करते हैं, सबसे पहले अगर हम tides के types में frequency का basis लें मतलब कि एक दिन में कितनी बार किसी भी एक place पर tides को हम देख सकते हैं हो सकता है एक बार आए, हो सकता है दो बार आए, चार बार आए, छे बार भी आ सकता है बहुत जगे तो ये अलग-अलग position अर्थ के होते हैं, जिसके basis पर हम tides की कितनी बार frequency देख सकते हैं उन frequencies के उपर हम इनको classify करते हैं सबसे बड़े तीन major classification है, semi-diurnal tide, simple diurnal tide और mixed tide इन तीनों को करके पढ़ने कुशिश करते हैं, उससे पहले हम कुछ concept building का काम देखते हैं अब आपको एक बात अभी से थोड़ा सा अंदाजया लग जाना चाहिए कि ये ये जो है ये अर्थ का axis को अगर हम इसको मानते हैं ये हमारा north pole है और ये हमारा south pole है लेकिन ऐसा नहीं है कि जो भी moon हमारे अर्थ के चारो तरफ revolve कर रहा है वो equator पर revolve नहीं करता है ये इस line पर revolve नहीं कर रहा है बल्कि ये एक declination होता है इसका मतलब कि ये एक particular angle पर revolve करता है इस angle पर तो मतलब अर्थ इस direction में rotate कर रहा है और moon जो है वो इस direction में move कर रहा है तो इसके चलते जो bulges होते हैं वो हमें सीधे equator पर ऐसे ऐसे नहीं दिखते हैं बलकि हमको थोड़े ऊपर और थोड़े नीचे दिखते हैं अगर मून यहाँ पर रहेगा तो bulging यहाँ पर होगी और इसके opposite में centrifugal force के कारण यहाँ पर भी bulging हमको देखने को मिलेगा इसी respect में अगर हम xy latitude को consider करें अगर हम इस आर्थ के इस तरफ से रहेंगे तो यहाँ पर तो एक चोटाा tod dai d he gonnawain अ और यहाँ पर अगर यह Gri घूम के वापस यहाँ तक पहूसता है कि जहाँ पर दोनों equal nature में हो जैसे कि हम कुछ इस nature की बात कर सकते हैं यहाँ पर या फिर equator के पास की आप बात कर लो तो यहाँ पर देखो यहाँ पर भी लगबग इतना ही height है और यहाँ पर भी इतना ही height है मतलब कि इस reason में हम लगबग लगबग जो भी tights देखेंगे उनका height similar होगा इसके अलावा ऐसे भी बहुत बार tights आएंगे जहाँ पर हमें दिन में केवल एक ही बार दिखेगा जैसे कि आप यहाँ पर आजाओ यहाँ पर आओगे तो यह tight का तो height बिल्कुल माइन ही नहीं रखेगा यहाँ पर जो basic height होगा वो इस tight का होगा मतलब कि जब हम अर्थ को घूमते हुए जब यहाँ पर आएंगे तभी हम इस बड़े tight को देखेंगे और वापस से जब हम इतने दूर पूरा चकर काटेंगे तो हमें कोई भी tight देखने को नहीं मिलेगा मतलब यहाँ पर केवल एक बार tight देखने को मिल रहा है यहाँ पर दो बार देखने को मिल रहा है लेकिन एक बार छोटा और एक बार बड़ा और यहाँ पर दोनों दो बार देखने को तो मिल रहा है लेकिन दोनों बार similar heights के हैं इनी concept के basis पर हम इनकी frequencies को define करते हुए इन तीन classification में हम देख रहे हैं सबसे पहला type semi-diurnal tide है semi-diurnal tide में हम ये देखते हैं कि जो भी pattern होता है वो किसी भी earth के एक place पे दो बार high tide देखते हैं और दो बार low tide देखते हैं इसको हम समझते हैं इस वाले diagram से जड़ा help लेके ये diagram ले लेते हैं तो आप ये समझिए कि अगर आप यहाँ पर होंगे तो एक बार तो जब moon यहाँ पर है तो यहाँ पर एक high tide आएगा जब moon यहाँ पहुचेगा तो आपके पास low tide देखने को मिलेगा अब इसके अलावा ये semi-diurnal tide का मतलब ये है कि successive high और low tide हमें same height के मिलेंगे अगर जो हम equator के पास वाली थोड़ी बात कर रहे थे आप वहाँ से भी अनजा लगा सकते हैं कि semi-diurnal tide थोड़े थोड़े वहाँ पर होंगे लेकिन एक concept आपको यहाँ पर याद रखना होगा कि अगर हम मानते हैं कि यह अर्थ है यहाँ का एक point है और यह moon के सामने है तो अगर अर्थ इस direction में rotate कर रहा है तो वापस इसको वापस यहाँ आने में कितना time लगता है 24 hours लगता है अगर यहीं same phase में आना है और यह भी थोड़ा सा आगे बढ़ेगा लेकिन अर्थ के speed को यह थोड़ा सा catch करने के लिए same उसी जखाँ पर पहुचने के लिए यह exactly 24 hours नहीं लगते हैं यह 24 hours 50 minutes लगते हैं मतलब कि जो हम high tide और low tide की बात कर रहे हैं वो दिन में अगर दो high tide और दो low tide मिल रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि 24 hours में नहीं होंगे बलकि 24 hours 50 minutes में होंगे टोटल इसलिए जब भी हम timeline देखेंगे कि हम दो high tide के बीच में या फिर दो low tide के बीच में या फिर एक high tide और एक low tide के बीच में कितना time interval है तो इसमें exactly 12 hours और 6 hours नहीं मिलेंगे बलकि चुकि 24 hours 50 minutes है तो हम ये बोल सकते हैं कि दो high tide के बीच का जो time difference है वो 12 hours 25 minutes होगा इसी तरीके से अगर हम high tide और low tide के बीच के differences time difference को देखेंगे तो ये 6 hour और 12.5 minutes के लगबग हो जाएगा तो ये time differences के basis पर भी कभी-कभी questions बन जाते हैं इसके लाब ये सब यहाँ पर यही explained है यहाँ पर एक और बात है कि आप समझो कि England में एक Southampton है Southampton में 6-8 बार tides experience होता है ऐसा इसलिए है क्योंकि दो बार तो इसको high tide मिलता है North Sea के वज़े से और दो बार high tide मिलता है इसको English Channel के वज़े से इसी तरह similarly दो neep tide इसको मिलते है North Sea के वज़े से और दो neep tide मिलते है इनको English Channel के वज़े से अभी high tide और neep tide क्या है अभी हम अगे आने वाले lectures में discuss कर लेंगे इस चीश को अगर हम वापस से थोड़ा समझना चाहते है तो हम इस map में भी देख सकते है यहाँ पर अगर हम इस South Hampton UK को search करते है तो आप यहाँ पर एक place देख रहे होंगे यहाँ पर थोड़ा समय इसको zoom out करता हूँ यहाँ पर जिसकी बात हम कर रहेते कि यहाँ पर दो चीज़े देखने को मिलती है एक तरफ से तो English Channel है और दूसरे तरफ से हमें यहाँ पर North Sea देखने को मिलता है तो अलग-अलग Sea से आप यहाँ पर funneling effect भी थोड़ा सा देख सकते होगे आप इस direction में थोड़ा सा देखो यह South Hampton है यहाँ पर दो आइलेंड के पीछ से भी funneling effect यहाँ से भी और यहाँ से भी देखने को मिल रहा है इसलिए यह जो South Hampton वाली जगह है वो कुछ दो बार High Tide और Neep Tide इदर से आती है और दो बार High Tide और Neep Tide इदर से आती है तो इसलिए यहाँ पर 6-8 बार भी हम लोग Tides को देख सकते हैं अच्छी तरीके से अगला हमारा टॉपिक Diurnal Tide से है इसमें हम लोग एक High Tide और एक Low Tide प्रति दिन देख सकते हैं यहाँ पर इसका मतलब यह है और दोनों की जब successive heights High Tide और Low Tide के approximately same होंगे मतलब यहाँ पर हम polar वाले regions में जो हम समझना चाहते थे शुरुवाती में हम उस Diurnal Tide की बात कर रहे है इसके अलामात तीसरा जो है वो Mixed Tide है Mixed Tide का मतलब क्या है कि जैसे कि हम और दूसरे जगहों पर देख रहे थे देखने को मिलेगा यह वाला जो reason होता है आप देख रहे होगे न मैप में अगर आप ड्रॉ करो तो यहाँ पर आप North America को ही देख सकते हो तो North America वाले reason में ही थोड़ा थोड़ा यह बात किया गया है तो यहाँ पर जो rising water का height है वो vary करेगा इन तीनों के relative position से अब इसके कारण से दो tight हम को देखने को मिल सकते है एक तो spring tight और एक neep tight spring tight को हम लोग high tight भी बोलते है यहाँ पर spring tight को कर हम समझना चाहाँ अच्छे तरीके से तो यह तब ओकर होगा जब sun, earth और moon यह तीनों similar direction या फिर single line में aligned हो जाए मतलब कि या तो moon यहाँ रहे या तो moon पीछे के तरफ रहे दोनों से कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि हमको पता है कि just opposite side में centrifugal force act करता ही करता है तो जहाँ पर भी moon नहीं होगा उसका just opposite side centrifugal force work करेगा तो इसलिए इसे matter नहीं करता कि यह moon बीच में हो या फिर बिल्कुल corner में मतलब moon बीच में हो या earth बीच में हो इससे कोई मतलब नहीं है तो जब भी sun, moon और earth एक straight line में होते हैं तब tide का जो height है वो सबसे जादा होता है इसी tide को हम लोग spring tide बोलते हैं और यह मन्त में दो ही बार देखने को मिल सकता है एक तो full moon के time पर और दूसरा new moon के time पर अब आपको पता होना चाहिए full moon और new moon क्या होता है जो भी new moon होता है वो बिल्कुल dark होता है तो इस case में हमको sun के त्वारा जो भी रोशनी आ रही होगी वो पीछे के side आ रही होगी तो मतलब चंद्रमा हमको दिखनी पाएगा इसलिए ये new moon का case होगा इसके अलामा जो इसका just opposite side है यहाँ पर हमको ये अर्थ के थोड़ा सा उपर tilted होगा और इसलिए sun के respect में ये पूरा का पूरा चंद्रमा हमको दिखेगा तो ये हमारे लिए full moon की जैसा होगा तो मतलब कि वोल दो situations में spring tide देखने को मिल सकता है एक तो new moon situation में और एक full moon situation में मैं इसको इतना detail मिसले बता रहा हूँ क्योंकि इसे ही statements आपको मिल सकते हैं कि spring tide occurs twice in a month once जब ये new moon का situation होता है और दूसरा जब ये full moon का situation होता है तो ये statement उस time पर सही करेंगे आप इसी respect में आप एक question देख लेते हैं आपको बताना है इसमें से कौन सा statement spring tide के लिए सही है during spring tide the sun, moon and the earth are in a straight line दूसरा the height of the tide will be higher during the spring tide तीसरा spring tide occurs once in a month अब आपने बहुत अच्छे तरीके से इसका answer कर लिया होगा कि तीसरा statement तो गलत ही है क्योंकि ये दो बार होगा एक new moon और एक full moon के time पर और ये दोनों statement बिल्कुल सही थे तो इसका answer one and two हो जाएगा इसके और भी further explanation के लिए आप यहाँ पर slide को pause करके अच्छे तरीके से पढ़ सकते हैं अगला हमारा neep tide है neep tide का क्या मतलब होता है ये relatively lower tides होते हैं यहाँ पर जैसा कि हम अभी एक portion में discuss भी कर रहे थे कि तब क्या होगा जब sun और moon एक direction में ना होगे just perpendicular directions में होंगे इस case में तो इन दोनों के gravitational force को ये एक दूसरे counter करते हुए होंगे तो ये जो counter forces लग जाते हैं इसके चलते क्या होता है कि ये जो भी यहाँ पर tides आते हैं ये उतने height के होनी पाते हैं मतलब कि आप अगर ऐसा समझो कि एक normal average level है ये tide का height है अगर spring tide आएगा तो ये normal height से भी ज़्यादा उपर होगा spring tide और अगर neep tide आता है तो इस से थोड़ा सा नीचे ही होगा इस neep tide मतलब कि एक average से उपर पहुचने पर अगर पानी का height इस से उपर पहुच जाता है तो spring tide होगा और इसके नीचे neep tide होगा मतलब usually neep tide हमारे average height से भी कम होते हैं और spring tide हमारे average height से भी ज़्यादा होते हैं इसके लावा यहाँ पर हम यही तरीके से देख सकते हैं कि moon का जो attraction है वो इस direction में है और sun का attraction इस direction में है इसी लिए यह दोनों forces जो है वो counteracting हो जाते हैं और यहाँ पर हम neep tide देखते हैं यहाँ पर neep tide के लिए भी दो time आएगा ना एक तो जब moon इस position पर हो और यही अब rotate होके यहाँ पर आएगा तब भी हम इसको month में दो बार देख सकते हैं दोनों को combined form में अगर आप देखना चाहते हैं एक साथ और यह भी third quarter moon और first quarter moon के अंदर यहाँ पर आप एक बात थोड़ा सा और ध्यान से देखेंगे तो आपको यहाँ पर एक और चीज़ डीटेल में दिख रहा होगा कि यह जो dark blue color का bulging है यह bulging थोड़ा सा solar tide के वज़े से हो रहा है Consider the following statement regarding nebtide and springtide मैं बताने है कौन से statement से ही है nebtide और springtide से related पहला there is a seven day interval between springtide and nebtide यहाँ पर आप seven days से पहले exact word use कर लीजे there is a exact seven day interval between the springtide and nebtide दूसरा statement is during nebtide the sun and moon are at right angles to each other जैसा कि यह भी हमने पढ़ा कि nebtide में यह वाला statement तो बिल्कुल सही है लेकिन यहाँ पर exact seven day नहीं हो सकते हैं यह seven day से कुछ कम होते हैं जैसा कि मैं पता है कि approximately अगर हम बात करें तो इसको 27 days लगते हैं अर्थ का चकर काटे में तो अगर हम इसको four से divide भी करेंगे तो भी लगबग लगबग यह seven day से कम ही आएगा तो यहाँ पर यह statement गलत हो जाएगा हमारा और हमारा statement जो है वो केवल दो होगा अगर यहाँ पर approximate word यूज किया गया होता है कि approximately seven days लगते हैं तो यह answer सही हो गया होता इसके लाब हमारा अगला type जो है वो magnitude के basis पर है कि जो moon का position है हमें पता है कि moon ऐसा नहीं है कि earth बिल्कुल center में है और इससे जो moon का distance है वो हमेशा equidistance या फिर circular path में है बलकि जो moon का यह path जो है revolution का यह elliptical nature का होता है मतलब कभी तो यह earth के pass होगा और कभी earth के काफी दूर होगा इन दोनों distances पे earth के size में भी difference आता है क्योंकि जो भी चीज हमारे pass आती जाती है आपको पता है कि वो हमें थोड़ी बड़ी दिखती है और जो भी चीज़ें हमसे थोड़ी दूर जाती है वो चीज़ें थोड़ी छोटी दिखती है इसी basis पर perogy और apogee ये दोनों moon के दो terms है आप इसको इस तरीके से आत कर सकते हो perogy वो position है जब sun on moon के बीच में कम distance होगा मतलब p से pass आप consider कर सकते हो जब earth के पास moon होगा तो perogy और इसका just opposite जब earth से दूर होगा moon तो ये apogee हो जाएगा इसी के region से अब आप समझो कि जब perogy वाला position होगा तो आपको ये लगेगा ना कि ये जो tide का gravitational pool ये तो थोड़ा सा और बढ़ जाना चाहिए तो obviously ऐसा होगा भी तो इस kind में हम देखते हैं कि जब भी perogy वाला situation होता है तब यहां पर tidal range काफी जादा होते है normal से भी काफी जादा होते हैं दूसरा जब apogee होता है तो इस case में जो भी normal होते हैं उनसे थोड़ी कम height ही रह जाती है आप इस diagram में इसको अच्छे तरीके से समझ सकते हैं यहां पर यह वाला situation जो है यहां पर आप देख पा रहे होगे कि distance कितना है 356 500 km यह closest distance है आर्थ और मून की बीच का और यहां पर 4,6,700 km है तो यह काफी जादा distance है इन दोनों के cases में हम देखते हैं इस इस वाले situation को हम perigee बोलेंगे और इस वाले situation को हम apogee बोलेंगे सेम इसी तरीके से अगर हम मून को हटाके यहां पर sun लगा दें तो sun का चकर जब भी अर्थ काटता है तो अर्थ भी ऐसे ही elliptical path में काटता है अगर यह बड़ा diagram यह sun है और यह अर्थ छोटा सा इसके चारत अर्थ रिवाल्व कर रहा है तो जब यह sun से सबसे दूर होगा अर्थ तो इसको भी हम epihalion बोलेंगे मतलब की concept वही लगाना है कि अगर perihalion है यहां पर हेलियन से रिलिटेड है तो जब भी हेलियन वर्ड आएगा तो वो sun से रिलिटेड हो जाएगा जब भी perigee पोजी वाला है तो वो मून से रिलिटेड है पी है तो पास ए है तो दूर यहां पर भी पी है तो पास वाला मतलब यहां पर अगर अर्थ है तो यह sun और अर्थ के बीच का जो distance है वो वाले case में मुझको perihalion बोलेंगे सबसे closest होता है और यह around 3 January के होता है अब यहां पर थोड़ा सा false हो जाता है distance पर matter नहीं करता है कि हमारे हां के climatic conditions कैसे होने वाले है इसलिए कभी भी इस चाहिस से confused नहीं होना है आपको यहां पर 3 January के आसपास हमारा अर्थ जो है वो sun से सबसे नजदीक होता है और इस case को हम perihalion बोलते हैं और यहां पर high और unusually low tides भी आते हैं क्यों क क्योंकि अर्थ का gravitational pull जो है यह काफी जादा होता है तो यहां पर unusually high और unusually low tide आते हैं इनके अलामाद जब सबसे दूर होता है तो यह condition लगबग 4 July का होता है जब sun और अर्थ की बीच का दूरी बहुत जादा है और इस time हम काफी गर्मी का सामना करते हैं और यहां पर जो average tide का height होता है वो usually tide के height से भी काफी कम होता है इन सभी cases को आप इन diagram पर इक basis पर भी समझ सकते हो और perigy apogee को भी आप ऐसा समझो कि यह 14% size छोटा हो जाता है हमें उतना समझ भी नहीं आता है लेकिन आप थोड़ा सा अगर calculate करके देखेंगे तो लगबग लगबग moon का size जो है वो perigy में यह होता है और apogee में यह होता है इसके लामें एक और question attend करते है which are the following names of the position moon, sun and earth has correctly matched आपको बताने कौन सा सही matched है perihelion मतलब when the earth is closest to the sun, बिल्कुल सही statement है, perigy मतलब when the moon's orbit is closest to the earth, यह भी बिल्कुल सही statement है, apogee मतलब when the earth is farthest from the sun, यह sun नहीं होना चाहिए न, sun का क्या होगा, hellion word यूज हो जाएगा, इसलिए यह statement गलत है, one and two is the correct answer, इसके explanation के लिए आप इसको pause करके अच्छे से पढ़ सकते अगला topic हमारा ebb और flood से related है, यह दो ऐसे terms है, आप इस diagram को देखेंगे, अच्छे से समझ पाएंगे, बहुत दार ऐसा होता है कि कुछ ऐसा यह land mass region है, यह land mass region में यह कुछ ऐसा narrow इसका mouth है, जहां से ocean यह पूरे surface से currents अंदर और बाहर की तरफ निकलते हैं, तो ऐसा होगा न को denote करते हैं, अगर हम इनको define करना चाहें, तो ebb जो होता है, basically वो time interval है, जब एक high tide अपने low tide की तरफ बढ़ता है, मतलब कि अगर high tide से low tide जाने में, मतलब कि अगर पानी का level यहां पर हो, और यह gradually decrease होते होते होते, यहां पर पहुँच जाए, तो इसके बीच का जो भी time interval हो अपर से high tide तरक पहुचेगा, तो हम इसको flood या flow का नाम देंगे, एक question अटेंड करते हैं, इससे, which of the following statement is true regarding ebb and flow of tides, सबसे पहला statement है, the time between the high tide and low tide, when the water level is falling, is called the flow, अब हमने पढ़ा कि flow तब होगा, जब falling नहीं, जब यह raising होगा, तो इस case के लिए यह statement हमारा गलत हो जाएग इसके लबाद, the time interval of the low tide and high tide, when the tide is rising, is called the ebb, अब यह वाला statement भी गलत हो गया, यहाँ पर rising नहीं, यहाँ पर falling होना चाहिए था, इस respect में दोनों ही statement गलत हैं, हमारा none of the above answer सही हो जाएगा, इसका explanation यहाँ पर दिया हुआ है, अब इसको पढ़ सकते हैं, अगला topic है हमारा importance of tides यहाँ पर tides के importance को हम basically 4 form में देख सकते हैं, तो navigation, fishing, desilting और कुछ other form में, अब tides हो की हमने इतना पढ़ लिया कि हमें पता चलिया कि इनके बीच का time difference कितना होता है, कब आता है, तो यहाँ पर हम अच्छे तरीके से advance में predict कर सकते हैं, कि हाँ 6 बच के 5 मिनट पर यह high tide आए यह कैसे हैं, इनको हम 4 पार्ट में अलग-अलग करके पढ़ने की कोशिश करते हैं, सबसे पहला navigation के place में हम देखते हैं, तो यहाँ पर basically क्या होता है, जितने भी harbour होते हैं अगर आप इस example को थोड़ा सा समझने कोशिश करो, यह माल लिजे आपका land surface है और यहाँ पर फिर high tide का इंतजार करना पड़ता है, जब भी high tide आता है, तो इन river का जो water है, इनका level भी काफी ऊचा हो जाता है, इन ऊचे हुए water पर यह बड़े-बड़े ships भी अंदर की तरफ आ सकते हैं, मतलब कि अगर हमको अपने बड़े-बड़े ships को harbour पर भी dock करना है, तो इनके docking के लि पाते हैं, तो यह भी बाहर थोड़े deep ocean में ही wait करते हैं, high tide आने का, जैसे ही high tide आता है, तो वो यहाँ पर shore पर चले जाते हैं, तो यह सब कुछ basic importance है, tides के आने का, जो कि usually सब कोई इसका use करता है, इसकर हम आप fisherman के अगर बात करें, तो fishing के लिए भी बहुत conducive environment बन जाता है जब भी high tide आता है, high tide जो है, वो fishing के लिए बहुत बढ़िया होता है, जो कि यह high tide क्या करता है, पानी को shore के तरफ लेके आता है न, तो इन पानी के साथ साथ बहुत सारी मचलिया भी shore के तरफ आती हैं, जिनके वेसिस पर यह जो fishermen होते हैं, इन सब को catch कर सकते हैं, इसके ला साथ में आते हैं, तो river उनको अपने साथ carry करते हुए लेके आती है, और यह सब को एकठा कर देती है, deltas के pass में, estuaries के pass में, तो यहाँ पर क्या होता है, कि एक बड़ा counter wall बन जाता है, यहाँ पर क्या होता है, कि यह अब पानी इधर नहीं बह सकता, और फिर यहाँ वाला करते हैं, कि इनको अच्छे से पूरी मिट्टी को निकाल के, फिर इनको ट्रक में भर के कही और दूर ले जाए, लेकिन tides के पास इतनी energy होती है, अपने आप में, कि जब भी यह शोर से या शुरिक से पास आता है, तो यह जितने भी silted यहाँ पर जमा किये हुए होते हैं उन सब को high tide में उपर उठाता है, और low tide में अपने साथ बहा के वापस ले जाता है, तो यहाँ पर desilting के लिए भी काफी हत्ता की यह काम में आता है, इसके लाबाद दूसरे purpose के अगर हम यूज की बात करें, तो electricity generate करने के लिए बहुत बढ़ी है use हो सकता है, Canada, France, Russia, China, इस diagram को देखो, यहाँ पर क्या होता है, कि यह जो slice gates आपको दिख रहे हैं, जब भी high tide होता है न, तो यह high tide में बहुत सारा पानी अंदर की तरफ जाता है, इन सब पानी इसको हम store करते हैं, और high tide के बाद हम इसको बंद कर देते हैं, यहाँ पर होगा क्या, कि जब भी पानी अ हम इस store को धीरे से खोलते हैं, जिसके basis पर यह ऊचा लेवल का पानी वापस से नीचे की और जाता है, इस direction में, तो यहाँ पर क्या होगा, फिर से हमारा turbine यह ना चाहिएगा, और इस turbine के rotation से ही, तो हम electricity produce करते हैं हर बार, तो इसी basis पर हम tidal energy को भी hardness कर सकते हैं, इनके लाँ एक question देखते हैं, फिर इंडिया के point of view से बात कर लेंगे, consider the following statement regarding tidal energy generation, सबसे पहला, the difference in water height from low tide and high tide is potential energy, तो यह साही statement है, कि low tide और high tide में जो height का difference होता है, इसी potential को हम harness करके energy generate करते हैं, तो यह statement तो सही हो गया हमारा, tidal water is captured in a barrage across an estuary during low tide and forced through a hydro turbine during high tide, तो यह statement तो आपको भी पत चल गया होगा, कि थोड़ा उल्टा लिख दिया है, यहाँ पर high tide होना चाहिए था और यहाँ पर low tide होना चाहिए था, तो इसने थोड़ा पलट की लिख दिया, इसलिए यह statement गलत होगा, इसलिए हमने दो option को eliminate कर दिया, sorry, तीनों eliminate होगे, अब तो answer भी आ गया हमारा 1 and 3, to capture sufficient power from tidal energy potential, the height of high tide must be at least 5 meters greater than low tide, अब देखी यह कुछ factual information है, जो कि हमको याद हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं, तो इन पर UPSC हमेशा आपको margin देगी, कि आपको basic concepts पता होने चाहिए, इस basic concepts के basis पर भी आप इन answers को टिक कर सकते हो, जरूरी नहीं कि सारे factual information आपको पता ही हो, इसके लावा इस explanation को आप आराम से flight pause करके पढ़ सकते हो, अगला topic हमारा tidal energy in India से related है कि इंडिया में आखिरकार इन इनर्जी को हम कैसे harness कर रहे हैं, तो मार्स 2017 तक कि अगर बात करें तो इस time पर ये estimate लगाये गया है ministry of new and renewable energy के साथ-साथ, कि एक तो announcement हो चुकी है कि हम इ ही potential को harness करने के लिए हमारे पास Gulf of Combat में 7000 megawatt of power produce करने की capability है, even Gulf of Kutch में 1200 megawatt of power produce करने की capability है, और सुन्दर बनके डेल्टा या फिर गंगेटिक डेल्टा वाले रिजेन में भी हम लगबग-लग-लग 100 megawatt तक की energy produce कर सकते हैं, लेकिन अभी हाल फिलाल में तो हम एक ही छोटे project की ही बात करते है, tidal energy थोड़ा बहुत costly होता है, तो इसके चलते हैं अभी India tidal energy पे बहुत जादा focus नहीं कर रही है, अगला topic हमारा tidal bore से related है, यहां पर tidal bore जब हम भी थोड़े देर पहले tidal current पढ़ रहे थे, तो tidal current के अंतर हमने एक example के तोर पर tidal bore का नाम दिया था, हमन इनका जो rear portion होता है, वो काफी narrow काफी सक्रा होता है, अब आप खुदी सोचो कि जब इस पूरे बड़े जगें से ये पानी को लाते हुए, शोर के तरफ आ रहा है, तो यहां पर बहुत छोटा जगह मिल रहा है ना, तो अव्यस सी बात है कि ये पानी का height तो काफी उचा हो यहां पर अगर हम gulf of combat की बात करें, तो यहां पर आप एक river को देख रहे होगे, अब इस river में basically आप यहां पर नर्मदा river देख रहे हो, तो यह जो भी rivers हैं, यह आखिर यहीं पर drain कर रही है, और यह जब flux तेगी से अंदर की और जाएगा, तो यह river इस direction में आ रही है, तो इनका ठकराओ होगा ना कहीं पर तो, इनी ठकराओ से कुछ waves generate होते हैं, कुछ currents generate होते हैं, जिनको हम लोग tidal bore का नाम देते हैं, वो देखने में कुछ इस हिसाब से दिख सकते हैं, यह दिखने में छोटे लग रहे होंगे, आपको यहां पर देखिए, यह दो ships दिख रहे ह यहां पर, तो यह काफी उचे उचे भी हो सकते हैं, और कुछ कुछ region तो ऐसे हैं, जहां पर यह बहुत जादे height में आते हैं, और इनका problem यह है ना कि हम इनको, जैसे की tides को तो हम अच्छे तरीके से expect कर सकते हैं, कि इतने time में tides आते हैं, लेकिन tidal bore को अच्छे तरीके से expect नहीं कर सकते हैं, ना ही हम इसको estimate कर सकते हैं, कि यह कब आएंगे, कितने height पर आएंगे, बहुत ही sudden होते हैं, इसलिए यह tidal bore थोड़े खतरनाक होते हैं, इसके लावा हमने यह देखा कि जो भी ऐसे gulf वाले reason में होंगे, और यहां से tide आ रहा होगा, और यहां से कुछ river water आ रहे होगे, तो इनके टकराव से क्या होगा, एक wall जैसा create हो जाएगा, दोनों के पानी जब टकराएंगे तो, यह जो wall create हो रहा है, इसी को हम लोग tidal bore का नाम दे रहे हैं, अब इसे कुछ favorable conditions होगे, जैसे कि कितना strong tidal wave आ रहा है, इसके लावा यह जो portion है, इसका depth कितना जादा है, या फिर जो river आ रही है, उसका flux, उसका flow कितना जादा है, तो इन सभी चीज़ों पर tidal bore का हम एक condition दिखा सकते हैं, कुछ exceptions भी होते हैं, ज़रूरी नहीं कि यह जो एक narrow passage बन रहा है, कि वो gloves, gulfs वगरा में ही tidal bore दिखें, जैसे कि Amazon River है, यह world की सबसे largest river है, और यह अपना पानी Atlantic Ocean में empty करती है, लेकिन Amazon River का जो mouth है वो बहुत narrow नहीं है, लेकिन फिर भी यहां पर बहुत strong tidal bore आते हैं, उनका reason यह दिया जाता है, कि यह जो tidal bore हैं, यह इसलिए यहां पर strong आते हैं, क्योंकि भले ही Amazon River का जो mouth है, वो काफी चौड़ा होगा, लेकिन इसक height बहुत कम है, और यहां पर dotted low-lying islands भी हैं, और बहुत सारे sand bars भी हैं, इसके चलते का बता है, कुछ तो funneling effect उनको मिल जाता है, और यहां पर भी tidal bore ऐसा ही कुछ create हो जाता है, तो हर चीज के पीछे कुछ अपना reason होता है, इंडिया में भी tidal bore आते हैं, हुगली river के आसपास पर इनका नाम tidal bore रख दिया गया है, इसके लावा कुछ और भी locations है worldwide पर जहां पर हमी tidal bore को देख सकते हैं, और यह कभी-कभी बहुत उचे-उचे आ जाते हैं, अब यहां पर हमें कुछ और conditions पता हो नीचे, जितना भी अभी तक हमने knowledge gather किया है, उसके विसस पर हम यह quarter moons होते हैं, जहां पर हम लोग neep tide की बात कर रहे थे, वहां पर भी weakest tide होते हैं, तो वहां पर भी ऐसे tidal bore देखने को नहीं मिलते हैं, इसके लावा इसके impact की अगर हम बात करें, तो यह tides stable और predictable होते हैं, उसी जगह पर tidal bore सबसे कम predictable और बहुत खतरनाग भी होते हैं, टाइ tidal bore थोड़े खतरनाग nature के होते हैं, जो बहुत जादा strong tidal bore होते हैं, वो fishing zone को भी effect करते हैं, वो जो भी ashuries के पास में ऐसे fishing grounds बनते थे, उन सब को भी यह nest करने भी capability रखते हैं, इसके लावा यह ashuries को तो effect करते ही करते हैं, साथ में जो भी इनके breeding grounds भी होते हैं, वहां पर भ पर फीचे हम लोग carnivores और scavengers को देखते होंगे, क्योंकि यहाँ पर loss सबसे ज़्यादा हो रहा है न, habitat का, या फिर जो भी wildlife है, तो यहाँ पर इन scavengers और carnivores को तो बढ़िया खाना मिल जाता होगा, तो इसलिए tidal bore के आस पास आपको carnivores और scavengers देखने को भी अच्छे त आपको बताए कि तीनो एक ही direction में aligned हो, मतलब जो यह स्म डिरेक्शन वाला है, तो यह answer सही हो जाएगा, अब यह तो और वी आसान question हो गया, सबसे कम कब होगा, परीहलियन वाला, नहीं, हलियन जो है, वो sun के लिए होता है, परीजी होगा, यहाँ पर answer, इसके अलावा, चौ कुछ mains के question को हम देखते है, what are tides, how are tides caused and how are tides related to navigation, अभी हमने इन सब चीजों को बहुत अच्छे तरीके से define कर लिया है, आप capability रखते हो, कि इसको 150 words में बहुत अच्छे तरीके से answer करोगे, इसके लावा, explain the formation and classification of tides, why does moon had such important role to play than sun in understanding the tidal impact, अभी यहाँ पर वही वाली बात कि moon का distance काफी pass है, और इन सब के बारे में हमने details से अच्छा कर ली है, तो इसमें कुछ भी और extra बताने का नहीं है, अब बहुत ही आसानी से इसके answer को भी दे सकते हो, how are tidal currents different from tidal boards, discuss the importance and uses of tidal current, तो यह भी हमने discuss कर लिया है, कि tidal current के क्या-क्या use हो सकते हैं, जैसे navigation में, fishing में इनके लावा tidal currents और tidal boards के बीच में क्या differences होते हैं, यह भी हमने अच्छे तरीके से discuss कर लिया, तो आज के lecture में बस इतना ही information था, और यह एक परकार का demo lecture है, जब भी हम इसमें बात कर रहे होंगे, कि ऐसे questions पूछे गए और आज मैंने इनको explain नहीं किया, वो इसलिए क्यों इतना पढ़ने के बाद आप खुदी capable हो कि इन सभी questions के answer बहुत ही असानी से कर सकते हो, तो आज के lecture में बस इतनी information थी, कोई भी further doubts और उनकी clarification के लिए आप onlyprelim at the rate gmail.com पे हमें mail कर सकते हैं, thank you very much for listening it very patiently, have a nice day.